LOKSABHA CHUNAV 2024 के लिए BJP नए लक्ष्य के साथ नया कीर्तिमान स्थापित करना चाहती है और इसीलिए BJP अब दक्षिण के नए सियासी मैदान पर अपनी बिसात जमाने की तैयारी में है। BJP को भरोसा है कि विकास के तमाम मुद्दों के साथ भाजपा के चुनावी रथ की विजय पताका इस बार भी राम ही फहराएंगे, लेकिन अपने नए लक्ष्य मिशन दक्षिण को हासिल करना BJP के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। नमस्कार, मैं हूं विजय वर्मा। आज हम बात करेंगे चुनावी साल में BJP के नए लक्ष्य मिशन दक्षिण की, जिस पर फतेह कर BJP इस बार देश भर में चुनावी समीकरण बिगाड़ने की तैयारी में है। दरअसल सियासी चर्चाएं हैं कि 2019 के अपने पिछले बहुमत के आंकड़े से पार क्या भाजपा नया रिकॉर्ड बना पाएगी। एक और बात, मंदिर को लेकर जिस तरह का माहौल उत्तर भारत में देखने को मिला है, उससे यह तो तय है कि इसका आम चुनावों में बड़ा असर देखने को मिलेगा और इसका पूरा फायदा सीधे नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाली भाजपा को मिलेगा। इस बार तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर चर्चाएं यह भी हैं कि BJP 400 से ज्यादा सीटें जीतकर नया रिकॉर्ड बनाएगी। हालांकि पार्टी ने इस बार 400 सीटें जीतने के टारगेट का खंडन किया है, लेकिन पार्टी समर्थक लगातार इस बार 400 पार का नारा लगा रहे हैं। लेकिन क्या वाकई ऐसा हो पाएगा? हो सकता है कि इस बार राम मंदिर की लहर नए रिकॉर्ड बनाए, लेकिन जमीनी स्तर पर, स्तर पर देखें तो दक्षिण भारत फतेह किए बिना ऐसा संभव नहीं लगता है। इसकी साफ वजह है कि BJP 2019 के चुनाव में ही उत्तर भारत में अपना सबसे बेहतर प्रदर्शन कर चुकी है और अब यहां कुछ नया करने लायक, कोई नया कमाल दिखाने लायक जैसा कुछ रहा नहीं है। कुछ सीटों में घटत बढ़त की संभावना जरूर है। ऐसे में अगर BJP को अपनी सीटों को बढ़ाना है तो दक्षिण भारत में विपक्षी दलों के गढ़ में सेंध लगानी होगी। 2019 के चुनाव की बात करें तो 303 सीटें जीतने वाली BJP ने पिछली बार राजस्थान, यूपी, एमपी, दिल्ली, बिहार, हरियाणा समेत कई राज्यों में क्लीन स्वीप किया था। कुछ राज्यों में वह नब्बे सीटें, नब्बे फीसदी सीटें जीत गई थी। पिछली बार भी दक्षिण में BJP के पास कर्नाटक के अलावा कहीं बड़ी कामयाबी नहीं मिली थी। अगर दक्षिण भारत की सीटों का गणित लगाएं तो दक्षिण के पांच राज्यों की एक सौ उनतीस में से BJP के पास सिर्फ 29 सीटें हैं। <clears throat> इन 29 में से 25 उसे कर्नाटक और 4 तेलंगाना से मिली थी। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला में BJP के हाथ कुछ भी नहीं लग पाया है। ऐसे में सवाल यह है कि क्या BJP इस बार दक्षिण भारत में भी सेंध लगा पाएगी? इन राज्यों में पिछली बार BJP और कांग्रेस दोनों ही उनतीस उनतीस सीटें जीतने में कामयाब हुई थी, जबकि बाकी सीटें क्षेत्रीय दलों के पास थी। दक्षिण में भी इस बार अंतर यह है कि कर्नाटक में अब कांग्रेस की पूर्ण बहुमत वाली सरकार है। इसी तरह तेलंगाना में जहां पिछली बार BJP को परोक्ष रूप से समर्थन वाली पार्टी की सरकार थी, लेकिन इस बार वहां भी कांग्रेस की सरकार है।
जाहिर सी बात है कि ऐसे में दक्षिण में BJP के लिए एक अधिक सीटें जीतने से बड़ी चुनौती अपनी पिछली जीती हुई सीटों को बचाने की भी होगी। यही नहीं, अभी दक्षिण में आंध्र प्रदेश को छोड़ दें तो वहाँ किसी ऐसे क्षेत्रीय दल की सरकार नहीं है जिससे BJP से बेहतर संबंध हो। अगर ये मान लिया जाए कि उत्तर भारत में पहले की तरह ही BJP अपना प्रदर्शन करते हुए पिछली जीतें हुई सीटें बरकरार रखने में कामयाब हो जाती है तो उसकी सीटों में बढ़ोतरी कैसे होगी? ये तभी संभव है जबकि राम मंदिर का जादू उत्तर भारत के साउथ के साथ दक्षिण भारत में भी चले। लेकिन क्या यह संभव हो पाएगा? चलिए इस पर भी बात कर लेते हैं। असल में देखा जाए तो दक्षिण भारतीय हिंदुओं की आस्था सबसे ज्यादा मुर्गन स्वामी यानी भगवान कार्तिक में है। मुर्गन स्वामी यहाँ के अधिष्ठाता देव माने जाते हैं। इसी के साथ यहाँ शिव शक्ति और गणेश की भी पूजा अर्चना की जाती है। लेकिन BJP के रणनीतिकार यहाँ कहाँ पीछे रहने वाले थे? उनकी मिशन दक्षिण को लेकर रणनीति राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह में भी देखने को मिली। रामलला की मूर्ति निर्माण से लेकर समारोह के आखिर तक इसकी झलक देखने को मिली। माना जा रहा है कि जानबूझकर BJP ने रामलला की इस मूर्ति को दक्षिण शैली में दक्षिण के ही प्रसिद्ध मूर्तिकार अरुण योगीराज से बनवाया। इसके अलावा साल की शुरुआत में ही भाजपा का रुख या यूं कहें कि पीएम मोदी का रुख एकाएक दक्षिण की तरफ हो गया। तमिलनाडु को बड़ी बड़ी सौगातें दे जाना, रोड शोज करना, लक्षद्वीप का दौरा करना, केरल के त्रिशूर में रामास्वामी मंदिर का दौरा करना और फिर महिलाओं से मुलाकात करना, यह मिशन दक्षिण का ही पार्ट माने जा रहे हैं। और एक और गजब की बात है कि पीएम मोदी दक्षिण में स्थित उन तमाम दर्शनीय और धार्मिक स्थलों का दौरा भी कर रहे हैं, भ्रमण भी कर रहे हैं, जो कहीं ना कहीं रामलला के जीवन पौराणिक मान्यताओं से जुड़े हुए हैं। प्राण प्रतिष्ठा समारोह में दक्षिण के गीतकार, संगीतकार, फिल्म अभिनेता, फिल्म निर्माता, निर्देशकों को भी बड़ी तादाद में आमंत्रित किया गया था और वे शामिल भी हुए। तो कुल मिलाकर BJP के रणनीतिकारों ने दक्षिण भारत में भी इस बार रामलला को कनेक्ट करना शुरू कर दिया है। रामलला की लहर के साथ ही पीएम मोदी की लहर अब दक्षिण की धरा पर BJP को कितनी सफलता दिला पाएगी, यह देखने वाली बात होगी। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।